Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी Worksheet नंबर 34 करने वाले हैं, जो आपके विज्ञान की Class 8 की Worksheet है। बच्चों आपकी सारी Worksheet अपलोड की जा रही है और सारी कंप्लीट कंप्लीट Worksheet कराई जा रही है, तो सभी बच्चे मेरे चैनल से जरूर Worksheet करेंगे अगर आप लोग गिफ्ट जीतना चाहते हो तो। और व्लॉग चैनल पर जरूर विजिट करेंगे, लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। काफ़ी 60% बच्चे ऐसे हैं जो मेरी वीडियोस को देखते हैं पर उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, इसलिए। और फिर काफ़ी बच्चे कमेंट करते हैं सर हमें गिफ्ट नहीं मिलता है, तो आप लोग सभी बच्चे ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Telegram Channel पे ज्वाइन कर लें और आप दोनों चैनल को, सुजीत सिंह वाले को भी और वर्सटाइल मेडिकल साइंस दोनों को सब्सक्राइब कर लें। इसमें टॉपिक दिया गया है जंतुओं में जनन। हम जानते हैं कि पाचन, परिसंचरण, उत्सर्जन, शोषण आदि जैव प्रक्रम हर जीव के उत्तरजीविता जिंदा रहने के लिए अति आवश्यक है। देखो कोई भी लिविंग अगर व्यक्ति है, ठीक है, चाहे वो जानवर हो, आप हो, कुछ हो, तो उसके लिए कुछ कंपलसरी चीज़ें होती हैं जो होनी ज़रूरी है। उसी का दिया है पाचन जरूरी है, आप खाओगे पाचन होगा, ठीक है, परिसंचरण, उत्सर्जन, शोषण, ठीक है, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है। लेकिन जनन का प्रक्रम जीवन की जाति नियंत्रण बनाने के लिए आवश्यक है। जरा सोचो क्या होता है जीव जनन नहीं करते तो।
8400400400 ये नंबर सभी बच्चे याद कर लें, चाहे आपका मैथ का Doubt हो, फिजिक्स का Doubt हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, किसी भी सब्जेक्ट का Doubt हो, उसका क्वेश्चन जानने के लिए, तुरंत सॉल्यूशन पाने के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज करें 8400400400 पे, नंबर को ऐड करें और क्वेश्चन का photo खींचें, फिर उसे crop करें, crop करने के बाद इस नंबर पे send करें, तुरंत 6 second में आपको सॉल्यूशन मिलेगा। Class 6 से लेकर 12, IIT, NEET, CBSE board and any other board के कोई भी Doubt जानने के लिए 8400400400 Doubtnut App को डाउनलोड करें और तुरंत इसका सॉल्यूशन।
ठीक है, अगर जनन नहीं होगा तो क्या होगा बच्चों, आप मतलब एक अगली पीढ़ी नहीं आएगी अगर जनन नहीं होगा तो, ठीक है। तो इसलिए जनन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़ को बनाए रखने के लिए। जीव अमर नहीं होते, सभी जीवों का जीवन काल होता है जिसमें वे जन्म लेते हैं, मरते हैं। यह कैसे सुनिश्चित होता है कि पृथ्वी में जीवन चलता रहे? जीवन की निरंतरता के लिए कोई प्रक्रम तो होना चाहिए। वह क्रिया जो सभी जीवों को अपने जैसे जीव उत्पन्न करने में मदद करती है वह जनन कहलाती है। यह क्रिया न केवल मनुष्य बल्कि सभी जंतुओं, पेड़ पौधों और एकल कोशिकीय जीवों के लिए भी आवश्यक है। ये प्रक्रम हर जीव की जाति की निरंतरता को सुनिश्चित करता है और जीवन को विलुप्त होने से बचाता है। एक आम का पेड़ आम के पेड़ से ही बनता है। हर बार बिल्ली के बच्चे को बिल्ली ही जन्म देती है। आपने विभिन्न जंतुओं के बच्चों को देखा है। तालिका में दिए जंतुओं बच्चों के नाम लिखकर इसे पूर्ण करें।
अब देखिए आपको ये क्या है, टेबल पूरी करनी है। इसमें क्या दिया गया, आपके जंतु दिए गए इधर, ठीक है। अब आपको संतति दिए गए, मतलब इसके बच्चों को आप एक तरीके से क्या बोलते हो, ठीक है। तो जैसे बिल्ली होती है तो उसका छोटा सा बच्चा होता है तो आप क्या बोलते हो, ठीक है, उसे बिलोटा बोलते हैं, बिलोटा, ठीक है। कुत्ता होता है तो आप हम उसे क्या बोलते हैं, छोटे कुत्ते को पिल्ला, ठीक है। तितली के लावी बोलते हैं बच्चों, लावी आप लोगों ने अगर नहीं सुना होगा तो। मुर्गी को क्या बोलते हैं, चूजा। गाय को बछड़ा बोलते हैं, ठीक है। और मेंढक को क्या बोलते हैं, टेडपोल। मेंढक को क्या बोलते हैं बच्चों, टेडपोल, ठीक है। अब चलते हैं नीचे, इसमें दिया गया जनन की विधियां। पादपों की तरह जंतुओं में भी जनन की दो विधियां होती हैं, लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन, ठीक है बच्चों। तो हमेशा आप याद रखोगे, ये हमेशा क्वेश्चन आता है, लैंगिक नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन द्वारा जनन को लैंगिक जनन कहते हैं। इस क्रिया में दो जीव नर और मादा मिलकर नई संतति को बनाते हैं, ठीक है। तो मतलब आप एनिमल्स का एग्जांपल ले सकते हो, इसमें क्या होता है, मतलब दो पार्टनर की जरूर जरूरत पड़ती है तभी आगे रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अलैंगिक जनन में जैसे वो सेल्फ ही रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, जैसे आपका अमीबा हो गया, कि वो क्या है, एक है तो एक से खुद ही ऐसे डिवाइड होके धीरे धीरे दूसरा ऐसे बना लेता है, ठीक है। ये एग्जाम्पल नहीं बताए गए, मैं आपको अपनी तरफ से बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए प्रश्न एक, जनन को परिभाषित कीजिए, ठीक है। आपको क्या परिभाषित करना है, तो फटाफट हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे। तो सभी बच्चे अपनी अपनी नोटबुक निकाल लेंगे, आप हैंड टू हैंड मेरे साथ इसको कंप्लीट करेंगे। देखिए उत्तर नंबर एक, उत्तर नंबर एक, ठीक है। पहले सभी बच्चे क्वेश्चन नोट डाउन कर लेंगे। जनन को क्या करना है, आपको परिभाषित करना है। देखो इसमें हम लिखेंगे वह क्रिया जो सभी जीव को अपने जैसे जीव उत्पन्न करने में मदद करती है।
वह जनन कहलाती है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है, इसमें दिया गया जीवों में जनन के महत्व को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, देखो बच्चों इसका आपके वर्कशीट में ही आंसर दिया गया है बहुत अच्छे से। ठीक है, सेकंड वाला देखिए आप यहाँ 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 से लिखोगे, ये आप काट दोगे, आप यहाँ से लिखोगे जीव, जीव की जाति का निरंतर को सुनिश्चित करता है और जीवन को विलुप्त होने से बचाता है। ठीक है बच्चों, ये आपका उत्तर नंबर दो हो गया, दो यहाँ से लेके यहाँ तक, बहुत छोटा सा आंसर है। ठीक है, अब थर्ड पे चलते हैं। क्या होता यदि जीव जनन नहीं करते? तो देखो आपको लिखना है क्या होता अगर जीव जनन नहीं करते। सभी जीव, सभी जीव जंतु और पेड़ पौधे खत्म हो जाते। सभी जीव जंतु पेड़ पौधे खत्म हो जाते, खत्म हो जाते। ठीक है बच्चों, तो ये आपका सेकंड हो गया। अब हम चलते हैं थर्ड की तरफ। थर्ड में दिया गया आपका, ये आपका थर्ड था बच्चों, सेकंड का मैंने आपको निशान लगवा दिया था। ठीक है, लास्ट आपसे पूछा है जीवों में जनन की विभिन्न विधियाँ क्या है। ठीक है, आपको विभिन्न विधियाँ बनानी, तो बच्चों ये तो आपकी यहीं लिखी हुई है। ठीक है, आंसर नंबर फोर आपका ये रहा, ये वाला पूरा, ये आपको पूरा लिखना है। ठीक है, ठीक है बच्चों, ये आपको आंसर नंबर आपका फोर हो गया। एक पॉइंट ये लिखना है, एक ये। ठीक है, लैंगिक जनन अलैंगिक जनन। तो बच्चों होपफुली आपको वर्कशीट अच्छे से समझ में आई होगी। तो सभी बच्चे वर्कशीट कंप्लीट करेंगे और व्लॉग चैनल पे जरूर पार्टिसिपेट करेंगे। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जिससे कि आप लोग गिफ्ट जीत सको। ठीक है स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, be safe, stay healthy.